ठीक है, मैं तुम्हें दो लाक रुपे दे देता हूँ, लेकिन बदले में दो दिन के लिए मुझे तुमारी वाइफ चीए क्या सर, आपको शरम नहीं आई ये बोलते हुए, अरे पूरी जिंदगी मेरे पती ने आपके हाँ काम करते हुए बिता दी आज मेरे बच्चे की तबद खराब है, और हम आपसे मदद माग निकले आएं, तो आप यहाँ मेरे सौधा कर रहे हो सौधा नहीं, मोका बोलते हुए उसे, मैं मोके का फायदा उठा रहा हूँ देखो, सीधा सीधा बिजनिस की बात है, तुमारा बेटा होस्पिटल में जिंदगीर मोट से लड़ रहा है, और मैं तुम्हे पाने के लिए तुमारे पती से लड़ रहा हूँ सर, मुझे आप से यह उमीद नहीं थी, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं करूँगा नहीं करेगा तो मत कर, तु देखता रहा है अपने बच्चे को उस्पिटल में मरता हुआ देख अपना सीधा फंडा है, यह पकड़ पैसे और बचा ले अपने बच्चे की ज्यान देख, हमें अपने बच्चे के लिए यह करना होगा प्लीज कपिल रुको मुझे यह चोड़के मत जाओ, प्लीज रुक जाओ इसकी बातों पर द्यान मत दे, तू ले यह पैसे यह तो औरत है, यह दिल से सोच रही है, अरे तू तो आदमी है, दिमाग से सोच बस अपने दिमाग में एक बात रख कि तुझे अपने बच्चे को बचाना है, इसके बारे में मत सोच, इसके बारे में मैं सोच दूआ अब तू सोच रही होगी कि यह तेरी लाइफ में अचानक कैसे हो गया? कुछ अचानक नहीं है, सब पहले की प्लाइन है जब मैं पहली वर तुमारे हाँ चाय पे आये था तो तभी से मेरी नजर थी तभी से मैंने सोच लिया कि तुझे तो अपना बना के छोट वा अरे छी, शरम करो तुमारे छूने से तो अच्छा है कि मैं मर जाओ मुझे मरना पसंद है लेकिन ये मन्जूर नहीं है कि मेरे पती के अलावा मुझे कोई और छुए सर, ना ही मुझे आपके पैसे चाहिए और ना ही मैं आज से आपके कंपनी में जॉब करूँगा चलो रुको मैं इस से अपने बच्चे की जान बचानी है और हाँ बदले में मुझे कुछ नहीं चाहिए तुम दोनों के प्यार क्या आगे और उस बच्चे की जिन्दगी क्या आगे मैं हार गया और हाँ मैं ऐसे इमानदार और कावी एंपलोई को खोना नहीं चाहता मेरी बत्तमी जी माफ करना हो सके तो अब बच्चे की जान बचाओ मुझे से जितना हो सकेगा और करूँ मैं